Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो मैं आज आपके साथ अपने मंदिर की deep cleaning शेयर करने वाली हूँ। तो अभी मेरे मंदिर की हालत देखिए कैसी हुई है। तो एक हफ्ते से मैं पूजा नहीं कर रही थी, आज मैंने पूजा स्टार्ट किया है। तो सुबह ना सिर्फ धूप दीप कर दिया था मैंने, सफाई नहीं की थी क्योंकि बहुत ज़्यादा झाले वगैरह लग रहे लग गए थे, अभी दिख नहीं रहे हैं और गंदगी भी लग रही थी। एक हफ्ते अगर नहीं मंदिर में जाते हैं ना तो मंदिर की हालत बहुत ख़राब हो जाती है। ये लोग पूजा तो करते हैं लेकिन बस वही है, धूप दीप दिखा देते हैं, बाकी और कुछ नहीं, सफाई नहीं होती है। तो इस वजह से मैंने सोचा ना कि इकट्ठे अभी शाम का टाइम है तो मैंने सोचा कि इसकी deep cleaning करके ही फिर मैं पूजा जो है स्टार्ट करूँगी। तो अभी गणेश चतुर्थी और जन्माष्टमी भी आ रही है, दो तीन दिन में गणेश चतुर्थी है हम लोग के यहाँ मनाई जाती है, तो फिर deep cleaning करनी ही होगी। तो इस वजह से मैंने आज ही स्टार्ट कर दिया। तो वीडियो अगर आपको पसंद आएगा ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आप लोग चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो जितने भी सामान वगैरह है ना अलमारी पे इधर, तो उन सबको हटा ले रही हूँ। और ये अलमारी पे जो सामान रखे जाते हैं ना, ये डेली यूज में नहीं होते हैं, कभी-कभी किसी मेन पूजा में मेन जो होते हैं ना, जैसे गणेश चतुर्थी, जन्माष्टमी, ये सब आ रहे हैं, करवा चौथ वगैरह, तो इन सब में कुछ सामान ऐसे होते हैं जो इसी सब पूजा में यूज होते हैं। तो ये सब मैं अलमारी पे रख देती हूँ और पर्दा लगा रहता है ना तो बहुत जल्दी गंदा नहीं होता है। तो deep cleaning मैं बहुत कम करती हूँ, ऐसे तो सफाई मैं हर महीने ही कर देती हूँ इस तरह से, लेकिन नीचे नीचे जैसे, लेकिन ऊपर से पूरा deep cleaning जो है थोड़े से काफ़ी दिन बाद ही होती है। तो बस उधर का सामान मैंने अलमारी वगैरह का हटा दिया था और यहाँ पे अब चौकी से सा, सारी मूर्तियों को हटा ले रही हूँ। तो बाहर मैंने एक ना बड़ा सा भगोना रखा हुआ है, तो उसी में सारी मूर्तियों को रख दूँगी। तो ऐसे हाथ से दो दो मैं ले जा रही हूँ ना कि जैसे कुछ ये मार्बल वाले हैं, कुछ चीनी मिट्टी के हैं, तो डर भी लगता है कि थोड़ा सा भी हाथ से इधर उधर हुए तो टूटने का डर रहता है। तो अभी मंदिर मैंने पूरा खाली कर लिया है। और किसी भी चीज़ की जब deep cleaning करनी हो ना तो सबसे पहला होता है कि मतलब उस उस जगह को, उस चीज़ को बिल्कुल खाली कर लेना, तो सफाई करने में आसानी रहती है, अच्छे से सफाई होती है, deep cleaning अच्छे से होती है। दीवार का कलर थोड़ा सा ना, वो जो धूप दीप हम दिखाते हैं तो उसके वजह से काले रंग का जो धुआँ है बैठ गया है, तो कलर थोड़ा सा ख़राब हो गया है। तो अभी इसको पेंट भी करवाना है, लेकिन अभी तो नहीं, नवरात्रि में देखा जाएगा।
उस टाइम सोच रही हूँ कि इसको पेंट करवा दूँ। तो देखती हूँ अब जैसा उस समय होगा स्थिति, उस उस हिसाब से काम होंगे। तो अभी जो है मैं झाड़ू लगा ले रही हूँ पूरा अच्छे से, मैंने ऊपर से जो झाले वगैरह थे सबको अच्छे से मार लिया इसी झाड़ू से। और ये झाड़ू ना मंदिर में अलग से रखी जाती है, इससे सिर्फ मैं मंदिर ही साफ़ करती हूँ, बाकी ये घर में कहीं भी इस्तेमाल नहीं होता है। और मंदिर में जो है ना सबसे ज़्यादा झाले ही लगते हैं, तो ऊपर नीचे तो कम गंदगी होती है, ऊपर झाले बहुत जल्दी लग जाते हैं। तो उन सबको मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया इसी झाड़ू से। और अभी एक कपड़ा भिगा लिया है और उसी से चौकी और ये टेबल जो है सारा कुछ अच्छे से पोंछ लूँगी। धो मैं नहीं रही हूँ क्योंकि पानी से धोने के बाद ना काम बहुत बढ़ जाते हैं। और बाहर मैंने सारा सामान निकाल के रखे हुए हैं तो वो सब भी जो है मैसी हो जाएगा बहुत ज़्यादा पानी से। तो मैं सिर्फ कपड़े से ही अच्छे से पोंछ ले रही हूँ। और इधर दीवार वगैरह जितने भी हैं ना सब अच्छे से पोंछ लूँगी। तो दीवार पे ये प्लास्टिक पेंट है तो ये पानी से बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो पहले ये रूम ना पूजा रूम नहीं था, इसमें जो है स्टोर रूम जैसे था, चावल दाल ये सब रखे जाते थे। किचन के जो सामान होते हैं ग्रॉसरी वाले, वही सामान जैसे हम लोग के खेत में ज़्यादा ज़्यादा सामान हो जाते हैं तो इसी सब में रखे जाते थे। अभी दो तीन साल से मैंने इसे जो है पूजा घर बना दिया है। तो सिर्फ ऊपर का दीवार जो है पेंट कर दिया था, नीचे का ये प्लास्टिक पेंट वाला ऐसे ही रह गया था। तो इसको अभी बाद में देखूंगी, सोच तो रही हूँ बहुत दिन से लेकिन हो नहीं पा रहा है। तो अभी मैंने मंदिर को अच्छे से पूरा पानी से, कपड़े से भीगे कपड़े से पोंछ दिया है। देखिए पूरा दीवार, टेबल, चौकी, इधर सब कुछ, नीचे का फर्श भी अच्छे से पोंछ दिया और बिल्कुल अब अंदर का क्लीन हो गया है। बाहर यहाँ पे सामान बहुत ज़्यादा फैले हुए हैं। देखिए बर्तन तो मैंने सारे किचन में रख दिए हैं, ये ऑर्गेनाइज़र है इसको भी धुलना है। तो अभी सारा सामान जो है पोंछ के रख दूंगी और कुछ सामान इसमें से ना जाएंगे जो है विसर्जन के लिए, क्योंकि कुछ सामान बहुत ज़्यादा पुराने हो चुके हैं तो उनको मैं हटा दूंगी। बहुत ज़्यादा सामान मंदिर में ना एक्स्ट्रा रखने भी नहीं चाहिए जो नहीं इस्तेमाल होते हैं। यहाँ पे मूर्तियों को मैं नहला रही हूँ, तो बस साफ पानी लिया है और अच्छे से धो ले रही हूँ। कोई ये नहीं है कि जैसे हम स्नान करवाते हैं सुबह सुबह पूजा के टाइम, वैसा नहीं है। सिर्फ मैं सफाई की दृष्टि से ही पूरा पानी अच्छे से जो है डाल के पोंछ ले रही हूँ साफ़ कपड़े से। तो पानी मैंने बिल्कुल साफ़ लिया है बाल्टी में, और बर्तन तो सारे मैंने अभी धुलने के लिए निकाले हैं, तो बस यही ग्लास से ही धो रही हूँ। तो लड्डू गोपाल और राधा रानी है तो इन लोग को सुबह स्नान करवाऊंगी, अभी शाम का टाइम है तो उन लोग को ऐसे ही रख दूंगी। और ये जो है साईं बाबा हैं, दुर्गा जी हैं, तो इन सब लोग को नहला दे रही हूँ अच्छे से। तो सिर्फ पानी से ही मैं पोंछ रही हूँ और कुछ मैं लगा नहीं रही हूँ कुछ भी। जो है जैसे पीतल की मूर्तियाँ होती हैं ना, तो उनको जो है पीताम्बरी से या नींबू वगैरह से साफ़ किया जाता है। तो मेरे पास पीतल की मूर्ति कोई है नहीं, सिर्फ लड्डू गोपाल और राधा रानी है। तो वो लोग, मैं पीताम्बरी वगैरह कुछ यूज नहीं करती हूँ, बर्तन धोने के लिए करती हूँ, लेकिन आ, इन मूर्तियों के लिए मैं नहीं करती हूँ, बस पानी से ही साफ़ कर देती हूँ। और यहाँ पे देखिए ये जो फ़ोटो वगैरह हैं इनको जो है ऐसे ही कपड़े से पोंछ ले रही हूँ। तो अभी देखिए चौकी पे मैंने सारे भगवान जी लोग को लगा दिया है और दिया भी लगा दिया है क्योंकि लेट भी हो रहा था। और कुछ चुन्नी उन्नी नहीं मैंने उड़ाई है माता रानी को, ये सब मैं सुबह करूँगी, सुबह के टाइम। इधर जो है डब्बे वगैरह जो इस पे रखने थे पोंछ के मैंने रख दिए हैं। अभी कुछ सामान बाहर पड़े हुए हैं तो उन सबको भी रखूँगी धीरे धीरे। और इधर जो है यूज होने वाले डेली वाले हैं तो इधर रखा हुआ है, तो ऑर्गेनाइज़र अभी धुलूँगी, वो भी सुबह ही सूखेगा। तो बस यहाँ पे बर्तन धोने आ गई हूँ। तो बर्तन के लिए वही पीताम्बरी मैंने लिया है और थोड़ा सा विम जेल लिया है, तो बस इसी से ही धोती हूँ। कभी नींबू वगैरह भी वही है जित पीताम्बरी से साफ़ होता है या फिर खट्टा चीज़, खटाई हो गया, इमली या फिर नींबू से भी साफ़ हो जाते हैं। तो हमेशा ही साफ़ करती रहती हूँ। जो बहुत मतलब अखंड ज्योति हो गया और ये सब भी, ये सब जो है बहुत कम साफ़ होते हैं, तो इन सबको साफ़ करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होती है। तो नवरात्रि वगैरह में उन सबको अच्छे से सफाई करती हूँ। और ये सब हैं दिया, थाली, छोटी-छोटी कटोरियाँ हैं, तो ये तो रेगुलर ही साफ़ होती हैं, तो बहुत ज़्यादा ये गंदी नहीं होती हैं। बीच-बीच में पीताम्बरी से करती हूँ और डेली का डेली विम जेल से ही साफ़ कर देती हूँ। तो यहाँ पे ये बर्तन धोने वाला जो बास्केट है ना, बर्तन धो के जो रखती हूँ, उसको मैंने पहले ही धुल रखा था, तो उसी में सारे बर्तन मैंने रख दिए हैं कि पानी अच्छे से निकल जाए। तो यहाँ पे सारे बर्तन धुल गए हैं। अभी ये ऑर्गेनाइज़र भी वही विम जेल और स्क्रबर है, तो ये स्क्रबर वगैरह भी मैं पूजा के लिए अलग से ही रखती हूँ। यहीं पे रखा है किचन में ही, सिंक के पास ही, बस अलग से है स्क्रबर, विम जेल सब कुछ अलग से इसका है। पूजा के लिए मैं सब अलग से इस्तेमाल करती हूँ। तो यहाँ पे ये सब भी धुल गया है, अब इसे रख दूँगी मंदिर में। तो ये सूखने में इसे टाइम लगेगा, अब ये सुबह ही सूखेगा। तो बर्तन वगैरह यहाँ पे लगा दे रही हूँ, ये सब भी सूख जाएंगे और ऑर्गेनाइज़र भी सुबह तक सूख जाएगा। तो अभी मंदिर का काम जो है मेरा ख़त्म हो गया है। रात वाला कपड़े वगैरह जो पुराने निकले हैं, मतलब जो गंदे हुए कपड़े निकले हैं, तो उनको मैं कल ही धुलूँगी, इस टाइम पे मैं नहीं धो रही हूँ। जो नए कपड़े थे उनको बिछा दिया है, ऑर्गेनाइज़र इधर खड़ा कर दिया है। तो मैं अपने पूजा रूम की इसी तरह सफाई करती हूँ और बहुत ज़्यादा खूबसूरत मंदिर तो नहीं है, लेकिन जो भी है मुझे तो अच्छा ही लगता है। अपना चीज़ किसी को देखिए ख़राब नहीं लगता है। और जैसा भी है जो भी है मतलब साफ़ सुथरा रहना चाहिए, मेरा तो ये मानना होता है। कमी चीज़ें हैं, महंगी चीज़ें नहीं हैं, सस्ती ही हैं, लेकिन उनको साफ़ सुथरा रखना चाहिए। जैसे किसी किसी का मंदिर मैंने देखा है बहुत सुंदर होते हैं, देखने में काफ़ी खूबसूरत लगते हैं, तो उस टाइप का नहीं है। और भगवान ने चाहा तो हो सकता है आगे हो जाए, लेकिन जो भी है बस साफ़ सुथरा रहना चाहिए। तो अभी ये सुबह का टाइम है, मैं नहा धो के आ गई हूँ। तो आज है रक्षाबंधन का दिन, तो लड्डू गोपाल को और राधा रानी को मैंने नहला दिया और नए नए कपड़े देखिए पहना दिए हैं। और अभी मैं यहाँ पे जो है इनको राखी बांध रही हूँ। तो सुबह का टाइम है ना, मुहूर्त था कि सुबह ही राखी बांधनी है सात बजे से पहले ही, तो इसी वजह से मैंने सुबह सुबह नहा के सबसे पहले यहाँ पे कि पहले भगवान जी को राखी बन जाए, उसके बाद तो फिर लेट होगा भी और सबको बांधने में, तो कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे राखी वगैरह बांध दिया है मैंने और माता रानी को चुन्नी भी उड़ा दी है। और फूल मैं आज नीचे से ढेर सारा ले आई थी, तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है, एकदम रेड कलर वाला गुड़हल ना बहुत ज़्यादा आजकल निकल रहा है। नीचे वाले ऊपर वाले छत पे तो जो मैंने गमले में लगाए हैं वो नहीं, लेकिन नीचे जो ज़मीन में लगा हुआ है उसमें बहुत सारे फूल आजकल खिलते हैं। यहाँ पे गणेश जी को भी नया रक्षा मैं बांध दे रही हूँ। तो पुराना रक्षा था तो उनको मैंने निकाल दिया, कल नहाया नहलाया था ना तो वो कुछ पुराने हो भी गए थे, मतलब ज़्यादा दिन हो जाता है ना तो डेली हम पूजा पाठ करते हैं तो वो कुछ दिन बाद जैसे ख़राब से लगने लगते हैं, तो फिर उनको निकाल के नया बांधना ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पे मैं पूजा कर ले रही हूँ, वही सिंदूर लगा दे रही हूँ माता रानी को। तो बस मतलब मेरा पूजा करने का कोई ऐसा नियम नहीं है कि मैं ऐसे करती हूँ, मुझे जैसे समझ में आता है देखिए मैं वैसे ही पूजा करती हूँ। तो पूजा करने में वही है, बस अपनी भावना होनी चाहिए, विश्वास होना चाहिए, प्रेम होना चाहिए और कोई नियम धर्म नहीं होता है। तो यहाँ पे भगवान जी लोग को मैंने भोग लगा दिया है, अभी दिया बत्ती कर ले रही हूँ। तो अभी मेरी पूजा हो गई है और वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। लास्ट में एक बार आप लोग फिर से अच्छे से दर्शन कर लीजिए माता रानी के। यहाँ पे लड्डू गोपाल और राधा रानी के। राधे राधे बोलिए सब लोग। तो मिल आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, राधे राधे।